नमस्कार। केंद्रीय मंत्री Smriti Irani का India News, News X ITV network बहुत बहुत स्वागत करता है।
धन्यवाद।
स्मृति जी, हिंदुस्तान का लोकतंत्र है, इस इतिहास में दो ऐसे चुनाव रहे हैं जिनके नतीजों ने नैरेटिव गढ़े। एक 1971 में इंदिरा गांधी और राजनारायण की लड़ाई थी। उस लड़ाई ने इमरजेंसी और फिर उसके बाद कांग्रेस की हार तक नतीजा दिया। एक मुकाबला 2019 में लड़ा गया अमेठी में, और उसने यह तय कर दिया कि गांधी परिवार को उनके गढ़ में भी हराया जा सकता है, और वो आपने करके दिखाया। 2024 सामने है, देश में चुनावी माहौल गर्मा गया है। अमेठी के लिहाज से मेरा पहला सवाल आपसे है कि 5 साल में आपने ऐसा क्या किया है कि आप फिर से 2024 में अमेठी अपने पास रखेंगी? या सवाल दूसरी तरीके से कि आपने ऐसा क्या किया है कि राहुल गांधी को आप वायनाड में रखेंगी?
देखिए, ये कहना अनुचित होगा कि अमेठी मेरे पास रहेगी। उचित ये होगा कि हम ये कहें कि अमेठी भारतीय जनता पार्टी को मिलेगी सेवा देने के लिए, क्योंकि लोकतंत्र में हम मालिकाना हक भाजपा के कार्यकर्ता किसी भी क्षेत्र पर नहीं जताते। विशेषतः जो प्रधानमंत्री मोदी के साथ काम करते हैं वो जानते हैं कि आपको सेवक की भूमिका में अपने आप को जनता के सम्मुख प्रस्तुत करना है। ये सत्य है कि भारत की राजनीतिक इतिहास में कांग्रेस, सोनिया गांधी जैसे नेता रहे। एक परिवार में अगर आप 4 लोग भी देखें, 4 लाख लोगों के पास घर नहीं था रहने को। 3,92,000 परिवारों के पास अपना शौचालय नहीं था। और ये वो लोग हैं कि छींके तो विदेश चले जाएं, लेकिन जिस क्षेत्र से वो चुनकर आते थे उस क्षेत्र में अस्पताल में एक्सरे की मशीन नहीं थी। अमेठी का पहला डायलिसिस सेंटर तब खुला जब नरेंद्र मोदी प्रधानमंत्री बने और मैं वहां से सांसद बनी। और मेरा ये मानना है इन्होंने मूलभूत अधिकारों से जनता को वंचित इसलिए रखा ताकि जनता जितनी गरीब होगी उतना उनके सामने गिड़गिड़ाएगी। परिणाम राजनीतिक कितना होगा, क्या होगा, ये मैं नहीं जानती, लेकिन 22 का चुनाव तुलनात्मक एक चुनाव था। सब और लुटियंस में तो बहुत चर्चा रहती है कि राहुल भैया आएंगे, पिंकी दीदी आएगी, वो 22 के चुनाव में भी हुआ। हमारी 5 विधानसभा सीटें हैं, 4 में कांग्रेस की जमानत जब्त हुई है। आज अमेठी का जिला पंचायत अध्यक्ष भाजपा का है, 2 MLC हैं हमारे। गौरीगंज और मुसाफिर खाना जब से नगर पालिका बनी है तब से भाजपा नहीं जीती थी, इस बार दोनों जीते हैं हम लोग। और जो कांग्रेस पार्टी ने 2019 के चुनाव में 4,30,000 वोट पाया था, आज उनका वोट शेयर 1,20,000 तक घट के रह गया है।
अब कौन आना चाहेगा उसका स्वागत है। मुझे नहीं पता 24 में पार्लियामेंट्री बोर्ड किसको टिकट देगी, लेकिन कमल खिलेगा इसकी गारंटी आज मैं आपके मंच पे दे रही हूँ।
स्मृति जी, सो जो अमेठी से फिर अब वायनाड कॉन्टेस्ट करने चले गए, चर्चा वही थी कि साउथ से राहुल गांधी जीते। अभी भी चर्चा हाल ही में वही चल रही है कि साउथ ऑफ इंडिया कांग्रेस को वोट दे रहा है और north of India Bhajpa north India party है। ये जो साउथ और नॉर्थ के बीच में राजनीति हो रही है,
आपको अगर भाजपा की सदर्न स्टेट्स की संरचना देखनी है या ताकत देखनी है तो आप मुझे नहीं, सामने बैठे हैं पार्लियामेंट्री अफेयर्स मिनिस्टर, उनको देख लीजिए। आज भाजपा के एमपीज दक्षिण भारत के कांग्रेस से ज़्यादा हैं।
प्रहलाद जोशी जी बैठे हमारे साथ सामने।
देखिए, चुनाव कई आए गए, भाजपा के 2 सांसद थे, आज प्रभु की कृपा से एब्सोल्यूट मेजॉरिटी में है। लेकिन चुनाव हारने के बाद भी हमने कभी अपने देश के किसी भी अंश को, किसी भी प्रदेश को हीन भावना के साथ संबोधित नहीं किया। North versus south, east versus west, विभाजनकारी राजनीति हमारी पार्टी ने कभी नहीं की। और यही मेरे लिए सबसे बड़े गौरव की बात है कि जिस कांग्रेस पार्टी ने जाति के आधार पर बांटा, जिस कांग्रेस पार्टी ने धर्म के आधार पर बांटा, अब वो आपको भूगोल के आधार पर, ज्योग्राफी के आधार पर बांटने का दुस्साहस करना चाहते हैं। आप मुझे कहना चाहते हैं कि राहुल जी इस प्रकार से उत्तर भारत को गरियाएंगे और फिर वो उत्तर भारत लौट सकेंगे चुनाव लड़ने के लिए? और ये मात्र किसी कांग्रेस के कार्यकर्ता की मानसिकता नहीं है। वायनाड की आपने बात की, आपका चैनल वायनाड में एक सार्वजनिक कार्यक्रम में राहुल गांधी के बयान को प्रसारित कर सकता है, जिसमें उन्होंने साफ कहा कि जी नहीं, वायनाड में लोग मुझे समझते हैं, अमेठी के लोगों की समझ मेरे बारे में कम है। 4 दशक राहुल गांधी के परिवार ने अमेठी के सहारे और उनके कांधों पर चढ़कर इस देश में सत्ता का भोग किया, इस देश में सत्ता की गलियारों में अपनी छाप छोड़ी। और एक चुनाव हारे, अपनी गलती से हारे, काम ना करने की वजह से हारे, जनता के मध्य में नहीं थे। ये हाल था कि 5 साल में एक बार दिखते थे और अगर तब भी आते थे तो धकेल दिए जाते थे अमेठी के सामान्य नागरिक। तिरस्कार राहुल गांधी और गांधी खानदान ने किया और इसीलिए हारे। अगर उनमें ये जज्बा होता, ये ह्यूमिलिटी होती कि गलती हमारी है, तो जनता उनको सराखों पर रखती। लेकिन गलती करेंगे आप, निकम्मे होंगे आप, और फिर जनता को गाली बकेंगे, तो जनता भी फिर आड़े हाथ लेगी।
ये जनता के बीच में स्मृति जी एक नया मसला है और पिछले कुछ दिनों से है या कुछ महीनों से है। वो ये है कि सनातन पर, हिंदुत्व पर सवाल उठते हैं। दक्षिण भारतीय जो कुछ पार्टियां हैं, नाम लेने की कोई ज़रूरत नहीं है, उत्तर प्रदेश के कुछ नेता हैं, बिहार के कुछ नेता हैं, मंत्री हैं,
इन सब के बीच में एक ही चीज कॉमन है,
मैं उसी पे आता हूँ। तो ये कहीं ना कहीं कांग्रेस के सहयोगी दल हैं या एक गठबंधन जो,
कहीं ना कहीं नहीं है, कांग्रेस के ही सहयोगी दल है।
अब मेरे इस सवाल को मैं थोड़ा आगे ले जाता हूँ अपनी बात को। कांग्रेस के पास जब ये सवाल लेकर के आप जाती हैं तो कांग्रेस के नेता ये कहते हैं, आप एक ऐसा वाकया बताइए, एक उदाहरण बताइए जिसमें कांग्रेस के नेता ने हिंदुत्व पर, सनातन पर कोई ओछी टिप्पणी की हो।
राहुल गांधी ने हिंदुओं को टेररिस्ट कहा, कांग्रेस का कोई नेता इसको नकार नहीं सकता। जब यूपीए की सरकार थी तब राहुल गांधी का बयान था कि मुझे हिंदू टेररिज्म से डर लगता है, अगर आतंक का कोई धर्म नहीं तो उस धर्म को भगवाकरण करने का राहुल गांधी का क्या अधिकार है। और अगर वाकई में कांग्रेस पार्टी को लगता है कि जो डीएमके बोल रही है उनका सहयोगी है, जो सपा के कोई नेता बोलते हैं उनका सहयोगी है, दम है और सनातन में अगर उनका विश्वास है तो आज अपना रिश्ता तोड़ दें उनके साथ। नहीं तोड़ेंगे, क्योंकि उन्हें सत्ता प्यारी है, सनातन नहीं।
आपको ऐसा लगता है?
मुझे लगने के बाद वो प्रमाणित कर चुके हैं।
लेकिन मंदिर मंदिर वो भी जाते हैं,
आप मुझे बताइए, जब उनकी माता के पास सत्ता थी तब क्यों उनकी माताजी ने लिख कर दिया कि भगवान राम का कोई अस्तित्व नहीं? ये तो गांधी खानदान ने किया ना, ये डीएमके ने नहीं किया। इसका आप ठिकरा सपा पर नहीं फोड़ सकते, करने वाले गांधी खानदान के लोग हैं।
यानी आप मंशा पर सवाल कर रही हैं, क्योंकि वो कहते हैं कि सनातन हिंदुत्व जो है वो,
मैं सवाल नहीं कर रही हूँ, मैं प्रमाण दे रही हूँ। सवाल तब की जाती है, सवाल तब किया जाता है जब शंका हो। मेरे मन में कोई शंका नहीं है।
स्मृति जी, अभी जो चर्चा चल रही है,
और अभी आपने कहा मंदिर मंदिर घूम रहे हैं, भगवान को नहीं ढूंढ रहे, वोट ढूंढ रहे हैं।
हाँ,
मंदिर घूमने का मौका हमें हम सबको अगले महीने मिलने वाला है। स्मृति जी, जब 10 साल पहले चर्चा थी मोदी वेव की, फिर वो मोदी सुनामी की चर्चा चली, फिर हमने सबका साथ सबका विकास देखा। अब हम चर्चा कर रहे हैं मोदी की गारंटी। अब ये मोदी की गारंटी क्या है, हम कैसे दर्शकों को समझाएं कि मोदी की गारंटी का मतलब क्या है?
मुझे लगता है आपसे बेहतर विश्लेषक और अध्ययनकर्ता कोई नहीं होंगे। आप भारत के राजनीतिक इतिहास के हर पन्ने को पलटकर देख लीजिए, किसी भी राजनीतिक नेता ने अपनी पर्सनल रेप्यूटेशन सर्विस डिलीवरी के परिप्रेक्ष्य में, कॉन्टेक्स्ट में कभी भी दाव पर नहीं लगाई।
मोदी एक वो नेता हैं जिन्होंने डंके की चोट पर कहा कि मैंने ये कहा है तो ये होगा, और जनता ने उनके उस वक्तव्य को स्वीकार किया और वही मोदी गारंटी के नाम से आज जाना जाता है। आपको याद दिला दूं कि नरेंद्र मोदी ने कहा था कि भारत की तिजोरी से रुपया निकलेगा तो सीधा गरीब के खाते में जाएगा। वो मात्र एक वाक्य नहीं था, एक राजनीतिक उद्बोधन नहीं था, उन्होंने उसको हकीकत में परिवर्तित करने के लिए 50 करोड़ गरीब नागरिकों के बैंक के खाते खोले और उसमें 28 लाख करोड़ रुपया भेजा भारत की तिजोरी से। नरेंद्र मोदी ने कहा था कि मैं छोटे जो व्यापारी हैं, छोटा जो अपने पैरों पर खड़े होना चाहते हैं, व्यवसाय करते हैं, उनकी मदद करूंगा, रेहड़ी पटरी वालों की मदद करूंगा। मात्र बोला नहीं, मुद्रा योजना के अंतर्गत 30 करोड़ से ज़्यादा लोन्स सैंक्शन किए और आज की तारीख में अगर आप संख्या देखेंगे तो 40, मैं पार्लियामेंट्री अफेयर्स मिनिस्टर के सामने बैठी हूँ इसलिए मेरे आंकड़े बिल्कुल स्पष्ट होने चाहिए और करेक्ट होने चाहिए, 40 करोड़ लोन्स दिए हैं। इसका मतलब क्या है? आप 2014 से पहले का इतिहास उठाकर देख लीजिए। साधारण या निम्न मध्यम वर्गीय परिवार के लोग कहते थे कि व्यवसाय करने का हमारे पास साधन नहीं है। महिलाएं कहती थी कि मुझ में जज्बा है, मुझ में हुनर है, लेकिन मेरे पास साधन नहीं है। नरेंद्र मोदी ने साधन को प्रस्तुत किया और उस साधन का लोगों ने स्वीकार कर इस्तेमाल किया। इसलिए मुद्रा योजना के 40 करोड़ लोन्स में 70% जो लाभार्थी हैं वो महिलाएं हैं। और फिर मुझे अचंभा होता है कि जब महिलाएं बढ़ चढ़कर मोदी को वोट देती हैं तो विश्लेषक फिर लिखते हैं ये कैसे हो गया। इस देश में किसी गरीब औरत ने जाकर कभी किसी नेता से ये नहीं कहा कि मेरे पास शौचालय नहीं है, मैं सूर्यास्त का इंतज़ार करती हूँ, किसी अंधेरे कोने में जाती हूँ, प्लीज़ मेरे लिए टॉयलेट बना दो। कभी इस देश में किसी औरत ने नहीं कहा। मोदी से किसी ने मांगा नहीं, मैनिफेस्टो में कभी लिखा नहीं, लेकिन प्रायोरिटी उनकी पहली, और आज 11 करोड़ से ज़्यादा गरीब परिवारों के घर में शौचालय बना। वो एक औरत को ही समझ आता है कि कितनी बड़ी then है कि सम्मान के साथ उसके दिन की शुरुआत होती है। इस देश में कभी भी औरतें तो क्या, लड़कियां तो क्या, कोई परिवार ये कल्पना नहीं कर सकता था कि लाल किले की प्राचीर से एक प्रधानमंत्री ये कह दे कि माहवारी के लिए प्लीज 1 रुपए में सैनिटरी पैड मिलता है, जाकर लो।
Narendra Modi ने कहा, it is not a politically glamorous statement to make for a leader with absolute majority, लेकिन कहीं ना कहीं हमें इस बात को एक्सेप्ट करना होगा, Modi has gone beyond politics, he is become an ideology unto himself, he is become a movement.
Different orbit. Rana ji.
Modi सरकार ने लोगों के बीच में कई मोर्चों पर अपने आप को कामयाब दिखाने की कोशिश की है। जैसे आपने कहा कि जो कल्याणकारी योजनाएं होती हैं, अर्थव्यवस्था का मामला है, डिफेंस का मामला है, इंटरनेशनल अफेयर्स का मामला है। एक मोर्चा जो है वो सांस्कृतिक राष्ट्रवाद का है, वो है तो एक बड़े फलक का मामला चर्चा का, लेकिन मैं राम मंदिर पे आता हूँ। राम मंदिर चूँकि उसकी शुरुआत 22 तारीख को देश को समर्पित होगा, बड़ा आयोजन हो रहा है, <laughs>
शुरुआत नहीं होती मंदिर की, माफी चाहती हूँ।
बड़ा आयोजन हो रहा है। आपके ऊपर सवाल आपका विपक्ष ये करता है कि राम मंदिर देश का है, लेकिन भारतीय जनता पार्टी और मोदी सरकार ने इस आयोजन को ऐसे रखा है जैसे वो उनका अपना निजी हो। इसका फायदा 2024 में उठाना चाहते हैं।
ऐसा है, हमारे धर्म के लिए धैर्य बहुत हिंदुओं ने रखा 500 साल। अगर आप भाजपा के लेवरेजिंग की बात करते हैं, मंदिर निर्माण हो रहा है वो भाजपा सहयोग से नहीं हो रहा, टैक्स पेयर के पैसे से नहीं हो रहा, राम भक्तों के समन्वय से हो रहा है। राम भक्तों को अगर लगा कि नरेंद्र मोदी को आमंत्रित करना चाहिए, तो क्या आप राम भक्त के इस अधिकार से उनको वंचित करना चाहते हैं?
उनको भी बुलाते हैं।
मेरा ये मानना है, और ये मेरा निजी मानना है, मैं पार्टी की ओर से विधिवत अधिकृत स्टेटमेंट नहीं दे रही हूँ। जिस इंसान ने राम के अस्तित्व को नकार दिया, आज वो मंदिर का इनविटेशन मांग रहा है। और इतने साल तो लल्ला थे, अमेठी से 50 किलोमीटर दूर हैं। मैं माफ़ी चाहती हूँ, मैं फिर से, प्रहलाद जी मेरे सीनियर है इसलिए मैं कह रही हूँ, this is in my personal capacity I am saying this, और बिना किसी भेदभाव के कह रही हूँ। 50 साल 50 किलोमीटर की दूरी ये खानदान तय नहीं कर पाया। और जब अमेठी आया तो चुनाव में वोट मिले तो उन्होंने नमाज तक अता कर दी सड़क पर खड़े होके। आप मुझे बताइए कि जो धर्म का इस तरह से राजनीतिकरण करे वो क्यों आज कटघरे में समाज के नहीं है? मैं ये नहीं कहती कि आपके पास संवैधानिक या धार्मिक अधिकार नहीं है नमाज अता करने का, आपके पास है, लेकिन अगर आप उस धर्म के अनुशासन का पालन करते हैं तो आप मूर्ति पूजक नहीं हो सकते।
तो निर्णय उनको करना है। क्या वो मूर्ति पूजन में विश्वास करते हैं? अगर हाँ, तो अपने आचरण से प्रमाण दे, क्योंकि राम का मंदिर भक्ति के लिए है, राजनीतिक शक्ति के लिए नहीं।
आप उनको कहीं और घेर रही हैं। आप ये साबित करने पर लगी हुई हैं कि राहुल गांधी हिंदू नहीं है।
मैं नहीं कह रही हूँ, मैं अपना पर्सनल वक्तव्य रख, मैं तो क्लैरिटी के साथ बोल रही हूँ, मैं अधिकृत पार्टी की ओर से स्टेटमेंट नहीं दे रही हूँ, मैं अपने पर्सनल अनुभव से कह रही हूँ।
ओके स्मृति जी,
जो हिंदुइज्म में टेररिज्म ढूंढता था, आज वो राम ढूंढ रहा है।
Smriti ji, मुझे पता है हमारा समय कीमती है। जब हम पिछली बार ही मिले थे कुछ महीने पहले, चर्चा करी थी आपने, मुझे याद है बोला था कि Smriti Irani जो आपका माइनॉरिटी अफेयर्स मिनिस्ट्री का जो टेन्योर रहा है, सबसे ज़्यादा हज यात्राएं हुई, record breaking developments have happened. लेकिन हाल ही में प्रधानमंत्री ने बात कराई है कि देश की 4 वोट बैंक्स की भाजपा में बात चल रही है, महिलाओं की बात चल रही है। हमने पिछली बार जब हम मिले थे, जो ट्रिपल तलाक के कैंपेनर्स हैं उनको सम्मानित किया था, जहाँ पर शौचालयें बनी हैं वो मुस्लिम समुदायों में बनी हैं, हिंदू समुदायों में बनी हैं, सिख समुदायों में बनी है, अक्रॉस the board सबका साथ सबका विकास। तो ये the woman vote bank, the women development and women led development, what does it mean now?
I think we need to recognize that for Modi, the emancipation of women was an issue of political, social and administrative commitment. That there is now a recognition by all political forces in this country that women as a consolidated political power have emerged as a vote bank is understandable. But Modi never, and to my best of my knowledge, never addressed issues with regards to women from a perspective of what is the political reward he will get from it. Because Narendra Modi's governance agenda vis-a-vis women may be new to some at the national politics level. If you look at his track record as Chief Minister Gujarat, from Mission Mangalam onwards to even a car made available for a poor pregnant woman to go and deliver a child in a sarkari or a private hospital and then bring that child and that lady back to their home. That is the detail to which he had worked as Chief Minister Gujarat. So though women as a vote bank today are recognized by politicians across the country and psephologists and those who indulge in political reflection, we need to recognize that when women as a social entity or a social class were being ignored by the political class of the country, that is when Modi was working for them. So they might have today emerged, and rightfully so, as a political vote bank. But Modi worked for them when nobody paid heed.
Well, either way, something remarkable is happening because, you know, we did a dipstick test of these schemes just a few months ago, and we did it again. You know, walking into these areas where these toilets are being built, they're not worried about religion, about where the houses are being built, just to see it. These are not things that you're looking for, but you find them. It's absolutely fascinating. Ranaji, I know our time is limited.
Smriti ji, चुनाव से पहले कई ऐसे मुद्दे हैं जो लगता है कि बहुत सोच समझ के रणनीतिक तौर पर उठाए गए हैं या उठ गए हैं, दोनों बातें हो सकती हैं।
Last question, please.
जैसे संयोग है कि राम मंदिर आ रहा है चुनाव से पहले, सीए के मसले को गृह मंत्री ने कहा कि इसको हम लागू करेंगे। वैसे 370 का मामला है, जम्मू कश्मीर बहुत लंबी चर्चा संसद के भीतर भी हुई है, जम्मू कश्मीर में बेहतरी हुई है, विकास हुआ है, वहाँ की पूरी तस्वीर बदली है, सरकार यह दिखाना बताना चाहती है और चुनाव की आहट भी जम्मू कश्मीर में होने लगी है, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने भी कहा कि आप करा लीजिए। जम्मू कश्मीर भारतीय जनता पार्टी और नरेंद्र मोदी सरकार के लिए कितनी बड़ी कामयाबी है?
मोदी ने जम्मू कश्मीर के इस मसले को अपनी निजी कामयाबी के दृष्टिकोण से, राष्ट्रीय ज़रूरत, राष्ट्रीय सुरक्षा और राष्ट्रीय अभिमान की दृष्टि से देखा है। तो मुझे लगता है कि जब एक व्यक्ति और उनके जीवन शैली को, उनकी राजनीतिक और सामाजिक जीवन यात्रा को अगर आप देखें तो आपको शायद इंटरनेट पर ही बहुत सालों पुरानी एक फ़ोटो मिल जाएगी जहाँ पर पीछे एक लिखा हुआ है धारा 370 हटाओ और एक यंग नरेंद्र मोदी उसके सामने बैठे हुए हैं। तो ये इस व्यक्ति के सामाजिक जीवन का एक संकल्प है, लेकिन उस व्यक्ति विशेष का पॉलिटिकल एम्बिशन या पॉलिटिकल एजेंडा नहीं, ये राष्ट्रीय ज़रूरत का विषय है। और आज मुझे लगता है कि हिंदुस्तानी होने के नाते कुछ महीनों पहले तिरंगा यात्रा हो रही थी, जब अनंतनाग में हमने देखा कि scores of people are standing there with a tiranga. For us that is the best indication, सबसे बड़ा संकेत कि हिंदुस्तानी देश में, कश्मीर में हो या कन्याकुमारी में, अपने ध्वज के प्रति अभिमान रखता है, अपने संविधान के प्रति निष्ठा रखता है। आपको याद होगा जब सदन में धारा 370 हटाने की बात हो रही थी तो कुछ लोगों ने धमकाया और कहा खून की नदियां बह जाएंगी। एक टीपा नहीं बहा।
मेरा सवाल इस बीजेपी कामयाबी से मैंने इसलिए जोड़ा था कि अभी तक 70 साल 75 साल में देश में एक राय रही है कि ऐसा नहीं हो सकता है, यह देश का अभिन्न हिस्सा है।
इसीलिए तो मोदी है तो मुमकिन है।
होने के बाद भी ऐसा लगा कि बहुत सारे दल उनको बदल सकते हैं।
हम यूं ही नहीं कहते साहब मोदी है तो मुमकिन है।
चूँकि सुप्रीम कोर्ट ने उस पर अपनी मुहर लगाई, उसके बाद मुझे लगा कि सरकार का फैसला जो है।
देखिए, मैं इतना ही कह सकती हूँ, कोर्ट ने अपना काम किया, लेकिन संसद में हमारा काम है कि जनता ने जिन विषयों पर मोहर लगाकर हमको भेजा, क्या हम उन विषयों पर उत्तीर्ण हुए या क्या हमने उन संकल्पों को पूरा करा। वर्षों वर्ष से अगर आप भाजपा के दो ही मुद्दे गिनवा रहे हैं, राम मंदिर, धारा 370, तो मैं एक महिला के नाते मुद्दा गिना दूं 33% आरक्षण का।
मैं आने वाला था उस पर।
ये भी लोग कहते थे सामाजिक रूप में या फिर राजनीतिक रूप में कि असंभव है। इसलिए कह रही हूँ कि नरेंद्र मोदी ने कहा जब नया भवन संसद का बना कि यही समय है, सही समय, और सबसे पहला जो लेजिस्लेशन पारित हुआ वो नारी शक्ति वंदन अधिनियम पारित हुआ। तो आप इम्पॉसिबल को पॉसिबल बनाने की अपेक्षा नरेंद्र मोदी से रख सकते हैं।
एक मिनट और,
ये मोदी के नहीं, कार्यकर्ता की भी गारंटी है।
महिलाओं का हवाला दिया आप, महिलाओं का हवाला दिया आपने, से आप आखिरी सवाल आपसे है। नरेंद्र मोदी को ऐसा लगता है कि लोहे से ही लोहे को काटा जा सकता है।
आपको कैसे पता नरेंद्र मोदी को क्या लगता है?
मेरा सवाल तो सुन लीजिए। <laughs> चूंकि यह देश जो है वो जातियों में बटा है और देश की राजनीति और सत्ता तक पहुंचने के रास्ते,
देखिए, कांग्रेस पार्टी चाहती है कि आप सोचे कि देश जातियों में बटा है।
मैं सवाल पूरा कर लेता हूं।
सॉरी, लेकिन क्योंकि आप गलत कॉन्टेक्स्ट रख रहे हैं तो मैं माफ़ी चाहूँगी, मैं उसको थोड़ा,
<laughs> ठीक है, तो जातियों के जरिए ही सत्ता तक पहुंचने का रास्ता बाकी दलों ने अपनाया। नरेंद्र मोदी ने 4 जातियों का जिक्र किया, ये नई जातियां हैं, महिला है, गरीब है, किसान है, नौजवान है। यहाँ मैं आना चाहता था। इन जातियों में उन्होंने पूरे देश को रख लिया है। आपको ये लगता है कि हिंदुस्तान में जातिगत जनगणना के जरिए या जाति का हवाला देकर के जिस तरह की राजनीति होती रही है, चूँकि जकड़बंदी है, उसको यह जो नई जातियां खड़ी की गई हैं प्रधानमंत्री से, वो काट पाएंगी?
मुझे ऐसा लगता है कि आपके सवाल का जवाब आपको इन तीनों राज्यों के परिणाम में मिल चुका है। नरेंद्र मोदी जी ने जो गुहार लगाई थी कि कांग्रेस का कुशासन सर ऊंचा ना करे और सुशासन अगर गरीब को गरीबी से उभारता है, 13.5 करोड़ गरीबों को 5 साल में गरीबी से उभारने का काम मोदी ने किया। अगर हम चाहते हैं कि महिला को उसकी पूरी जीवन में, चाहे वो गर्भवती है तो फिर उसके कैश ट्रांसफ़र हो ताकि वो एक अस्पताल में बच्चे को जन्म दे, बेटी है तो उसको किस प्रकार से हम सुविधाजनक तरीके से शिक्षा का वरदान दे सके, कामकाजी महिला है, अभी कुछ ही दिनों बाद CII जो हमारे देश की सबसे उत्कृष्ट इंडस्ट्री की बॉडी है, उनकी एक रिपोर्ट आने वाली है जहां पर पहली बार स्किल्ड और एम्प्लॉयबल महिलाओं की संख्या पुरुषों से ज़्यादा है।
जी
तो ये सब संभव मोदी ने कर दिखाया है। जिन लोगों ने जाति धर्म के नाम पर देश को बांटा, उनको लगता है कि नए पैकेज में उनके पुराने विभाजनकारी मुद्दों को वो प्रस्तुत करेंगे।
जी
हमें
जनता ने जवाब दे दिया।
सर
जी।
स्मृति जी।
सबसे सबसे इम्पोर्टेंट सवाल हमारा शायद छूट जाएगा, वो PTM meeting के बाद क्या हुआ, क्योंकि समय समाप्त हो गया है।
<laughs>
We'll let her laugh answer it.
No, I think that, no, I don't mind.
We don't want to discuss what the boss and dad were talking.
You see, to be in Modi's class itself is a big achievement. And to have a report card signed by Modi In itself, can you imagine how valuable it is?
Okay. Good enough. Smriti ji.
तो मुझे लगता है कि for me, one of the greatest achievements of my life is at the age of 74, my father could walk away proudly from the office of the Prime Minister of India.
Well, it is achievement. I know Prahlad Joshi is waiting, ma'am.
आप आई, आपने समय दिया, आपका बहुत बहुत शुक्रिया।
धन्यवाद, धन्यवाद।
Many, many thanks. Thank you so much. Round of applause, ladies and gentlemen.
बहुत शुक्रिया Smriti Irani ji आपका हमारे इस खास कार्यक्रम इस मंच में शामिल होने के लिए।